गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं आरती आप सभी का Notebook IAS में हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो डेली हमारी current affairs की क्लासेस हो रही है, उसमें जो डेली बेसिस पे कुछ current affairs होते हैं उनका हम डिस्कशन करते हैं। बहुत सारे न्यूज़पेपर्स हम कवर करते हैं, द हिंदू हो गया, टाइम्स ऑफ इंडिया हो गया, और भी जो current affairs से रिलेटेड साइट्स हैं हम सारी गवर्नमेंट साइट्स भी फॉलो करते हैं। वहाँ पे जो भी होता है कि आपके एग्जाम में आ सकता है उनको ही हम यहाँ पे रखते हैं। लास्ट मैंने कल पढ़ाया था आपको जो भी वीकली कंपाइलेशन था हमारा एक हफ्ते का current affairs जितना भी इंपॉर्टेंट था वो मैंने आ, कल पढ़ाया है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख लीजिए। तो डेली हम क्या करते हैं, पहले हम कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, उसके बाद अपनी current affairs की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कुछ क्वेश्चन से। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, जनवरी 2024 में भारत और किस देश के बीच डेजर्ट साइक्लोन 2024 सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया है? तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि 2024 में होने वाला सबसे पहला सैन्य अभ्यास है, तो आपको ये याद रखना है कि 2024 में सबसे पहला सैन्य अभ्यास कौन सा हुआ है और कहाँ पे हुआ है, ठीक है। तो नाम क्या है उसका, किस देश के साथ? डेजर्ट साइक्लोन 2024 सैन्य अभ्यास का आयोजन हुआ है। ऑप्शन हमारा है सऊदी अरब, दूसरा है ओमान, तीसरा है यूएई, तीसरा है इजिप्ट। आंसर्स आप देख लीजिए, आपने ऑप्शंस देख लीजिए, देख लिया। इसका सही आंसर क्या है? ओमान। ओमान के साथ हमने जनवरी 2024 में पहला जो सैन्य अभ्यास किया है वो है डेजर्ट साइक्लोन, ठीक है। कब से कब हुआ है ये? 2 जनवरी से 15 जनवरी तक होगा 2024 में। कहाँ पर हो रहा है? ये राजस्थान के थार में हो रहा है, ये आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, जनवरी 2024 में F I H five S hockey विश्व कप 2024 कहाँ पर होगा? ये भी इम्पोर्टेंट है। 2024 की पहली जो पहले दिन की न्यूज है सारी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इनको बहुत ध्यान से देखिएगा। तो क्या कह रहा है, F I H five S जो हॉकी विश्व कप है 2024 में कहाँ पर होने वाला है? हमारा पहला ऑप्शन है इजिप्ट, दूसरा ऑप्शन है ओमान, तीसरा ऑप्शन है बांग्लादेश और चौथा ऑप्शन क्या है हमारा इंडिया। आप आंसर्स मार्क कर लीजिए। इसका सही आंसर क्या है? ओमान। ओमान में कहाँ पर होने वाला है ये? ओमान की राजधानी मस्कट में होने वाला है। यहाँ पर हमारी जो इंडियन वुमेन्स हॉकी टीम है उसकी कैप्टन कौन होगी? रजनी एतिमारपू होंगी इसकी कैप्टन, ठीक है। और मेंस में, मेंस टीम के कैप्टन कौन होंगे? सिमरनजीत सिंह होंगे मेंस टीम के कैप्टन, आप ये नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, हाल ही में कांगो देश के राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो हाल ही में कांगो देश के राष्ट्रपति कौन बने, ऑप्शन देख लीजिए आप हमारे। रॉबर्ट फिको पहला ऑप्शन है, दूसरे ऑप्शन में है जेवियर मैली, तीसरे ऑप्शन है मोहम्मद मुइजुबू और चौथा ऑप्शन हमारा है फेलिक्स तिस्केडी। सही आंसर मार्क करिए आप।
पहला है रॉबर्ट फिको, दूसरे है जेवेट मैली, तीसरे नंबर पर है मोहम्मद मुइजुबू और चौथे नंबर पर है फेलिक्स स्केबी। तो हमारा है चौथा ऑप्शन सही है, फेलिक्स स्केबी है, स्केडी, ये हमारे सही ऑप्शन हो गए। ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं। पीएम उज्ज्वला योजना के 10 करोड़वें लाभार्थी का नाम क्या है? ये बहुत हाल में बहुत ही न्यूज़ में रहा है, हाईलाइट रहा है, क्योंकि पीएम मोदी उस दस में दस करोड़ में लाभार्थी के घर गए थे, उन्होंने चाय भी पी, उनसे बैठकर बातें की हैं और अपनी इस उज्ज्वला योजना को लेकर या उसे जो भी सफलता हासिल की है उसकी सराहना की है। तो इसके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि ये एक मील का पत्थर साबित हुआ, दस करोड़ लाभार्थी किसी योजना के हुए हैं, तो वो नाम कौन सा है? ऑप्शन देखते हैं हम। सत्यम साई है पहले ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन हमारा है प्रेम मेहरा, तीसरा हमारा ऑप्शन है मीरा माइजी, मीरा माझी होगा ये, और चौथा ऑप्शन क्या है फातिमा अंसारी। चलिए आप सही आंसर मार्क करिए, ये आपको जरूर पता होना चाहिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम के हिसाब से। हंड्रेड परसेंट आपसे ये क्वेश्चन पूछेगा कि दस करोड़ में जो लाभार्थी उनका नाम क्या है, वो कहाँ से रिलेटेड है। ये जो है अयोध्या से रिलेटेड है, अयोध्या से बिलोंग करते हैं ये जो लाभार्थी है, और इनका नाम क्या है मीरा माझी। ठीक है, और इससे कुछ दो पॉइंट्स देख लेते हैं हम। उज्ज्वला योजना जो पहली बार लॉन्च की गई थी फर्स्ट मई 2016 को बलिया यूपी से लॉन्च की गई थी। दूसरा हमारा एक इसका और भी वेरिएंट आया था योजना 2.0, ये 10 अगस्त 2021 को लॉन्च की गई थी, महोबा यूपी से लॉन्च की गई थी। आप इसको नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, हाल ही में अर्धसैनिक बलों के आधिकारिक संचार और दस्तावेज साझा करने के लिए कौन सा ऐप विकसित किया गया है? तो अर्धसैनिक बलों के आधिकारिक संचार और दस्तावेज साझा करने के लिए कौन सा ऐप विकसित किया गया है? ये ऐप बनाया गया है ताकि जो भी सैनिक जो भी सैनिक टुकड़ियां हैं, मतलब जो भी सैनिक कार्रवाइयाँ होती हैं, उनको अगर आपस में कोई संदेश एक दूसरे को भेजना है तो वो इस एप्लीकेशन के थ्रू भेजेंगे। व्हाट्सएप से भेजना थोड़ा सा अनसेफ रहता है, आपका डाटा लीक होने की या चोरी होने की संभावनाएं रहती हैं, इसलिए बनाया गया है। तो ऑप्शन देख लेते हैं हम क्या है। पहला संदेश ऐप है, दूसरा है सीक्रेट ऐप, तीसरा है फोर्स ऐप, चौथा है इंडियन ऐप। सही आंसर मार्क करिए आप। इसका थोड़ा सा स्पेलिंग में मुझे डाउट हो रहा, आप एक बार चेक कर लीजिएगा, शायद S A N D E S है। ठीक है, तो ये है सैंड्स ऐप। ठीक है, इसका सही आंसर होगा। कुछ एप्लीकेशन जो अलग अलग मंत्रालयों मंत्रालयों द्वारा बनाए गए हैं अलग अलग कार्यों के लिए, उसको मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आप एक बार देख लेते हैं हम कौन सा मंत्रालय ने कौन सी एप्लीकेशन बनाई है और किस काम के लिए यूज़ होगा। तो पहला हमारा है रा, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान के, जो हमने पीछा भी देखा पीछे भी देखा ना, संदेश ऐप जो है सेनाधिकारियों के लिए, वो बनाया किसने? राष्ट्रीय सूचना विकास केंद्र ने बनाया है, इसको आप ये याद रखिएगा। ठीक है, फिर इसरो ने कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बनाया? फीस्ट सॉफ्टवेयर बनाया है इसरो ने। ठीक है, और हमारा नेक्स्ट क्या है, भूमि राशि पोर्टल बनाया है सड़क परिवहन मंत्रालय ने। भूमि राशि पोर्टल है सड़क परिवहन मंत्रालय। ठीक है, नेक्स्ट है प्रोजेक्ट प्रयास। प्रोजेक्ट प्रयास बनाया है विश्व प्रवासन संगठन ने।
आईओएम ने बनाया है। नेक्स्ट हमारा अमृत ऐप है, नीति आयोग ने बनाया है ये, नीति आयोग कर लीजिएगा। और ये बहुत सारे हैं, सु सुपेस, फास्टर, सुवस और सुस्वागतम, ये पोर्टल सब सुप्रीम कोर्ट ने बनाए हैं, ये बनाए हैं सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट ने। ये सारे जो हैं पोर्टल सुप्रीम कोर्ट ने बनाए हैं। निदान पोर्टल हमारा नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने बनाया है। उद्गम पोर्टल हमारा आरबीआई ने बनाया है। पाट मित्रों बता, बताया था मैंने आपको किसने बनाया है, वस्त्र मंत्रालय ने बनाया है, जूट से रिलेटेड खेती इससे रिलेटेड है ये। नेक्स्ट हमारा है विभिन्न शब्दकोश द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर, ये हमारी न्यूज है, आज की इंपॉर्टेंट न्यूज है। वर्ड ऑफ द ईयर हर साल होता है, कुछ वर्ड सेलेक्ट किए जाते हैं, कुछ जो ज़्यादा चर्चा में रहे हैं, जिनको ज़्यादा सर्च किया गया है, जिनके बारे में ज़्यादा बातें हुई हैं, जो उस साल बहुत इंपॉर्टेंट रहे हैं या किसी न किसी तरीके से समाज को प्रभावित करते हैं, रिलेटेड है समाज से, उन शब्दों को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया जाता है। तो कुछ शब्द यहाँ पे हैं जो जो अलग अलग संस्थाओं द्वारा सिलेक्ट किए गए हैं कि ये तीन चार शब्द हैं जो वर्ड ऑफ द ईयर की श्रेणी में आ सकते हैं। तो हम पहला देखते हैं, ऑक्सफोर्ड के लिए शीर्ष स्थान पर उभर रहा है रिज। मतलब ऑक्सफोर्ड के अनुसार कौन सा शब्द है जो वर्ड ऑफ द ईयर बनने की संभावना है उनके अनुसार, तो रिज है। ठीक है, रिज शब्द किससे रिलेटेड है? ये एक कठबोली शब्द है जो किसी प्राकृतिक आकर्षण मतलब अट्रैक्शन जो होता है, करिश्मा और रोमांटिक भागीदारों को आकर्षित करने की क्षमता क्षमता का संदर्भ हो देता है। रिज मतलब एक तरीके से क्या है, जो अट्रैक्शन होता है लोगों के बीच में, मेल फीमेल एक दूसरे को लेकर होता है, उससे रिलेटेड है ये। ठीक है, रोमा, रोमांटिक भागीदारी के लेकर है। नेक्स्ट हमारा क्या है, इंटरनेट हस्ती काई सेनेट द्वारा लोकप्रिय रिज जो, जो शब्द है उसको उन्होंने क्या बताया, बताया कि डेटिंग और रिश्तों के क्षेत्र में ऑनलाइन व्यक्तित्व और सोशल मीडिया उपस्थिति पर बढ़ने बढ़ते जोर को दर्शाता है। जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है, उन्होंने जो ऑक्सफोर्ड ने बताया है, उन्होंने बताया है कि जो रिज शब्द है उनके अनुसार क्या है, उनके अनुसार क्या है, जो अट्रैक्शन लोग फील करते हैं आजकल, ये रोमांटिक जो होते हैं लोग, उनसे रिलेटेड बताया है उन्होंने रिज को। और जो दूसरे हैं हमारे हैं काई सेनेट जो है, उन्होंने क्या बताया है, उन्होंने बताया है जो डेटिंग है आजकल के जो रिश्ते हैं, जो ऑनलाइन व्यक्तित्व सोशल मीडिया का ज़माना, उससे रिलेटेड जो लोग हैं उनकी उपस्थिति के बढ़ते जोर को दर्शाता है रिज। ठीक है, सोशल मीडिया को दर्शाता है कि लोग ज़्यादा एक्टिव हैं सोशल मीडिया पे, उससे रिलेटेड उन्होंने बताया रिज को। ठीक है, नेक्स्ट हमारा शब्द क्या है, मरियम वेबस्टर ने बताया ऑथेंटिक। ऑथेंटिक है दूसरा शब्द हमारा, पहला हमारा शब्द था रिज, इसको मैं कर देती हूँ, ये हमारा है पहला शब्द, दूसरा शब्द हमारा क्या है रिज। ठीक है, रिज क्या है, सॉरी ऑथेंटिक है दूसरा, को वर्ष का शब्द घोषित किया है। ठीक है, यह विकल्प जो क्या है कृत्रिमता और और डिजिटल फिल्टर से भरी दुनिया में वास्तविकता और आत्म अभिव्यक्ति की चाहत को उजागर करता है। मरियम वेबस्टर ने बताया है इस वर्ष जो हमारा वर्ड ऑफ द ईयर हो सकता है वो ऑथेंटिक हो सकता है। मतलब ऑथेंटिक को उन्होंने बताया है क्योंकि आजकल जो है कृत्रिम बुद्धिमत्ता का और डिजिटल फिल्टर का ज़माना है, ठीक है। दुनिया में वास्तविकता और आत्म अभिव्यक्ति की चाहत को उजागर करता है। लोग बोलते हैं ना कि ऑथेंटिक होना चाहिए, ऑथेंटिक होना चाहिए, सारी चीज़ें, कोई पर्सन ऑथेंटिक होना चाहिए, कोई कपड़ा ऑथेंटिक होना चाहिए, किसी की पर्सनैलिटी ऑथेंटिक होना चाहिए, उससे रिलेटेड है कि लोग चाहते हैं जो भी सामने वाला है वो रियल रहे, विदाउट फिल्टर आए, तो ऑथेंटिक रिलेटेड शब्द है। दूसरा हमारा हो गया, आपको बस शब्द याद रखने हैं कि कौन कौन से बताए गए हैं, ठीक है। दूसरा हमारा, तीसरा शब्द क्या होगा आज का? कॉलिंस डिक्शनरी के लिए एआई कृत्रिम बुद्धिमत्ता जो इसकी परिवर्तनकारी क्षमता और हमारे जीवन के विभिन्न पहलुओं पर पहलुओं पर इसके लगातार बढ़ते प्रभाव को पहचानता है। स्वास्थ्य सेवा और वित्त से लेकर मनोरंजन और परिवहन तक एआई हमारे अस्तित्व के ढांचे को नया आकार देने के लिए तैयार है, ठीक है। तो कॉलिंस डिक्शनरी के अनुसार क्या है, एआई एक तरह से कृत्रिम बुद्धिमत्ता को बता रहे हैं कि आजकल अगर हमारे जीवन को कोई बहुत प्रभावित कर रहा है तो कृत्रिम बुद्धिमत्ता है जो हमारे जीवन को प्रभावित कर रही है। हमारे हर हर क्षेत्र में उसका आ, मतलब देखा जाए तो अस्तित्व बढ़ रहा है, मनोरंजन हो, परिवहन हो, स्वास्थ्य हो, सेवा हो, वित्त हो, हर जगह। जो कॉलिंस डिक्शनरी है ये ज़्यादातर फोकस या फ्यूचर की फ्यूचर को लेकर बहुत ही ज़्यादा सतर्क रहता है, फ्यूचर को लेकर ही बात करता है। तो उनके अनुसार जो है एआई कृत्रिम बुद्धिमत्ता को उन्होंने सिलेक्ट किया है। नेक्स्ट हमारा है क्राइम कैम्ब्रिज डिक्शनरी और डिक्शनरी डॉट कॉम, ये दो संस्थान हैं एक तरीके से। कैम कैम्ब्रिज डिक्शनरी और डिक्शनरी डॉट कॉम है, दोनों द्वारा जो चयन किया गया है वर्ड को वो है हेलुसिनेट। हेलुसिनेट वर्ड को किसने चयन सिलेक्ट किया है? कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, कैम्ब्रिज डिक्शनरी और डिक्शनरी डॉट कॉम ने हेलुसिनेट को सिलेक्ट किया word of the year. Cambridge के अनुसार क्या ये गलत जानकारी उत्पन्न करने वाले, गलत सूचना और डीप डीप फेक के नैतिक हितार्थों के बारे में चिंताएं बढ़ाने की एआई क्षमताओं को संदर्भित करता है। हेलुसिनेशन मतलब क्या होता है? एक तरह से भ्रम उत्पन्न करना। और जो डीप डीप फेक है, डीप फेक एक तरीके से भ्रम उत्पन्न करता है। आप SOCIAL MEDIA में ऑनलाइन रह करके किसी और ही व्यक्ति के रूप में सामने आ सकते हो। डीप फेक एक तरीके से होता है कि आपके पूरे चेहरे को ही बदल सकता है, आप ऑनलाइन कुछ और ही दिखेंगे। तो उसी से रिलेटेड क्या कहा है उन्होंने, ये एक गलत जानकारी, वर्ड का जो मतलब क्या बताया इन्होंने हेलुसिनेट का, ये गलत जानकारी उत्पन्न करने, मतलब किसी को एक तरह से गुमराह करने, सूचना और डीप फेक के नैतिक हितार्थों के बारे में चिंताएं बढ़ाने की एआई क्षमता को संदर्भित करता है। जो आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से नुकसान हो रहे हैं लोगों को, उसके संदर्भ में हेलुसिनेट को उन्होंने बताया है। नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट हमारी न्यूज़ देखते हैं क्या है। पी विभिन्न देशों द्वारा पीएम मोदी को दिए गए पुरस्कारों की सूची। मतलब ये ऐसा नहीं था कि आज के current affairs में था, बट मैंने एक जगह रख दिया है कि कुछ इंपॉर्टेंट जो अवार्ड्स हैं, पुरस्कार हैं मोदी जी को दिए गए हैं 2023 में, उनको एक जगह रखा है, क्योंकि आपसे 100% ऐसा क्वेश्चन पूछेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार किस देश द्वारा दिया गया था या किस देश ने निम्नलिखित पुरस्कारों में से भारत भारत के प्रधानमंत्री को ये अवार्ड दिया है। तो देख लेते हैं हम इनको। पहला हमारा क्या है, मिस्र का सर्वश्रेष्ठ सम्मान क्या है, Order of the Nile. Order of the Nile जो है वो 25 जून 2023 को दिया गया था नरेंद्र मोदी जी को, जो कहाँ का है, मिस्र का है, ठीक है। मिस्र का क्या है, ऑर्डर ऑफ द नील, याद रखिएगा, ठीक है। Legion of Legion of Honour कहाँ का है, फ्रांस का है, ये 14 जुलाई को दिया गया था 2023 में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा Grand Cross of the Order of Honour है, ग्रीस का, ये 25 अगस्त को दिया गया है। नेक्स्ट हमारा है Companion of a Order of Fiji, Fiji का है ये, पापुआ न्यूगिनी द्वारा दिया गया है, ये 22 मई को दिया गया है 2023 कर लीजिएगा इसे, ठीक है। एवाकल पुरस्कार जो है पलाऊ गणराज्य का है, जो 22 मई को दिया गया है 2023 को। आप इनको एक तरीके से क्रम में सजा लीजिएगा, अगर हो सकता है पूछ सकता है कि पहले कौन सा दिया गया है तो ठीक है। नेक्स्ट हमारा है चुनावी बॉन्ड। हाल ही में चुनावी बॉन्ड मतलब खरीद बिक्री जो चुनावी बॉन्ड्स की है वो स्टार्ट हो गई है। उससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं कि आ, कब से स्टार्ट होगा, कब तक चलेगा, कौन जारी करता है, कौन बैंक इन्वॉल्व है इनमें, कौन सी शाखाएं उपलब्ध हैं जहां से आप चुनावी बॉन्ड खरीद सकते हो, उनका भुना सकते हो उनको, या कौन कौन इसके लिए आ, ये मतलब चुनावी बॉन्ड कौन खरीद सकता है और कौन नहीं खरीद सकता है, ठीक है। तो हमारा क्या है, तीसवीं किस्त को मंजूरी दी गई है। मतलब ये नहीं, ये जो चुनावी बॉन्ड्स है ये नई अवधारणा है, थोड़ा चुनाव में भ्रष्टाचार को कम करने के लिए, पारदर्शिता बढ़ाने के लिए इसको स्टार्ट किया गया था। तो तीसवीं किस्त है, ठीक है, ये तीसवीं बार स्टार्ट हो रहा है। पहली किस्त कब हुई थी, मार्च 2018 में स्टार्ट हुआ था। ये जो चुनावी बॉन्ड वाली संकल्पना है वो मार्च 2018 में स्टार्ट हुई थी। ये कब से कब तक चलेगा 2023 में, यहाँ पर 2024 कर लीजिएगा, 2 जनवरी से 11 जनवरी तक ये 2024 में इनकी खरोद खरीद होगी और भुनाने के काम स्टार्ट हो गए, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, इसी में एसबीआई की 29 ब्रांचेज हैं जो जारी करती हैं बॉन्ड और भुनाने के लिए अवेलेबल हैं। मतलब सिर्फ क्या है, एकमात्र आधिकारिक बैंक कौन सा है, एसबीआई है। आपसे पूछ सकते हैं चुनावी बॉन्ड को भुनाने के लिए कौन सा एक एक आधिकारिक मात्र एकमात्र आधिकारिक बैंक है, तो एसबीआई है। वो अपने 29 ब्रांचेस के साथ अवेलेबल रहता है बॉन्ड बेचने के लिए, उनको बनाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, हमारी शाखाएं कौन कौन सी है एसबीआई की, जो मेन इंपॉर्टेंट शाखाएं हैं वो क्या है, बेंगलुरु है, लखनऊ है, शिमला है, देहरादून है, कोलकाता है, गुवाहाटी है, चेन्नई है, पटना, नई दिल्ली, चंडीगढ़, श्रीनगर, गांधीनगर, भोपाल और रायपुर और मुंबई, ये शाखाएं हैं एसबीआई की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करते हैं।
नेक्स्ट हमारा है केवल ये जो है, जो चुनावी बांड है, उनको कौन खरीद सकता है, कौन से राजनीतिक दल खरीद सकते हैं, कौन से नहीं खरीद सकते, इसके बारे में क्या है, केवल वही राजनीतिक दल पात्र होंगे, मतलब जो जिन्होंने मतलब जो राजनीतिक दल है वही पात्र होंगे जिन्होंने पिछले लोकसभा या विधानसभा चुनाव में कम से कम एक प्रतिशत वोट हासिल किया हो। सिर्फ वही दल पात्र होंगे जिन्होंने एक प्रतिशत वोट लोकसभा या विधानसभा चुनाव में हासिल किया हो। चुनावी बॉन्ड भारतीय नागरिकता है, देश में स्थापित संस्थाओं द्वारा भी खरीदे जा सकते हैं। भारतीय नागरिक भी खरीद सकते हैं इसको, और जो संस्थाएँ हैं भारत में जो स्थापित हैं वो भी इनको खरीद सकती हैं। खेल से रिलेटेड हमारी न्यू न्यूज़ है, अगले अगली जो न्यूज़ है खेल से रिलेटेड है। डेविड वार्नर है, हाल ही में चर्चा में रहे हैं। ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? ऑस्ट्रेलिया के वनडे क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले छठे बल्लेबाज हैं ये। वनडे क्रिकेट से संन्यास लेने की इन्होंने घोषणा की है, इसलिए डेविड वार्नर है। आपसे पूछा था डेविड वार्नर किससे रिलेटेड है? क्रिकेट से रिलेटेड है, ठीक है। दूसरे कहाँ के खिलाड़ी हैं? ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं, वनडे मैच खेलते हैं, ठीक है। वार्नर एक कैलेंडर ईयर में सबसे ज़्यादा शतक सात लगाए हैं। दूसरे व्यक्ति हैं दुनिया के, लेकिन पहले नंबर पर कौन से हैं? सचिन तेंदुलकर हैं, नौ शतक लगा चुके हैं 1998 में, ठीक है, ये आप ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हमारा है वैश्विक परिवार दिवस। वैश्विक परिवार दिवस एक जनवरी को मनाया जाता है, इसलिए ये अभी चर्चा में रहा है। तो क्या है, वैश्विक परिवार दिवस एक जनवरी को मनाया जाता है। इसे विश्व शांति दिवस भी कहा जाता है। 1999 में संयुक्त राष्ट्र और सदस्य देशों द्वारा इसे स्टार्ट किया गया था, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र और सदस्य देशों द्वारा 1999 में इसे स्टार्ट किया गया था। वैश्विक परिवार दिवस मनाया गया। तो इस दिवस की सफलता को देखते हुए, मतलब एक बार मनाया और उसकी सफलता को देखते हुए उन्होंने क्या हुआ, 2001 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इस, इसे हर, इस दिवस को, इस दिवस को एक हर वार्षिक कार्यक्रम के रूप में मनाया जाने लगा, मतलब हर साल इसे मनाते हैं एक जनवरी को, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, इकोनॉमी या मतलब नियुक्ति से रिलेटेड है। सरकार ने अरविंद पनगड़िया को सोलहवें वित्त आयोग का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। तो पहली बात तो ध्यान देने वाले कौन से नंबर के हैं, ये क्वेश्चन पूछता है कौन से नंबर के होंगे, सोलहवें वित्त आयोग के चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं अरविंद पनगड़िया। इनके बारे में कुछ हम देख लेते हैं कि इन्होंने इससे पहले कहाँ काम किया है या कौन से पद पर रह चुके हैं, इससे रिलेटेड हम कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। तो पहला हमारा क्या है, नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष रह चुके हैं ऑलरेडी। और इसके जो हमारा जो हमारा ये वित्त आयोग है उसमें क्या है, संयुक्त सचिव ऋत्विक रंजनम पांडे हैं जो सचिव होंगे इसमें वित्त आयोग के। इस बार आयोग की अवधि क्या है, पाँच साल की अवधि है, पाँच साल की अवधि होती है हमेशा, दो हज़ार छब्बीस से दो हज़ार सत्ताईस से लेकर के दो हज़ार तीस और इकतीस तक है। कोलंबिया विश्वविद्यालय के ये प्रोफेसर भी रह चुके हैं। कौन से? अरविंद पनगड़िया जो हैं वो कोलंबिया विश्वविद्यालय के प्रोफेसर भी रह चुके हैं। वर्ष दो हज़ार पंद्रह से सत्रह तक नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष के रूप में भी कार्यरत कार्य किया है इन्होंने। तो जो 2015 में हमारा नीति आयोग बना था, योजना आयोग को हटा करके, मतलब योजना आयोग की जगह नीति आयोग बना था, तो ये पहले हमारे उपाध्यक्ष रह चुके हैं नीति आयोग के, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा है आयोग अपनी रिपोर्ट कब सोचे, सौंपेगा, तो क्या है ट्वेंटी अक्टूबर 2025 को वो अपनी रिपोर्ट सौंपेगा भारत सरकार को। नेक्स्ट हम देखते हैं, ये हमारा आज का लास्ट आर्टिकल है, क्या है द हिंदू का ये मोस्ट मतलब द हिंदू में ये न्यूज़ दिया हुआ था, तो मुझे लगा आपसे शेयर करना चाहिए क्योंकि सोशल थोड़ा सोशल रिलेटेड है, सोशल इशू से रिलेटेड भी है और वुमेन से रिलेटेड भी है, तो ये एक तरह से इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहला क्या है, government says breast cancer not a matter of national और एक्सट्रीम अर्जेंसी। मतलब गवर्नमेंट ने कहा है, जो केंद्र सरकार है उन्होंने कहा है कि ये जो ब्रेस्ट कैंसर है वो बहुत बड़ा इशू नहीं है, ये अर्जेंसी का मामला नहीं है। तो उससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हम देखते हैं कि ये अर्जेंसी का मामला है या नहीं है, ठीक है। तो पहला क्या है, centre makes the submission in response to petition in Kerala high court on high cost of breast cancer drug ribociclib, ठीक है। तो सेंटर ने क्या बोला है, सेंटर में एक हाई केरला हाई कोर्ट में एक अभी पिटीशन आई थी, किसको किसको लेकर, किससे रिलेटेड थी ये, ये एक हमारी ये एक दवा है रिबो रिबोसिक्लिब, ठीक है। रिबोसिक्लिब किसके लिए यूज होती है, ये ब्रेस्ट कैंसर का एक ड्रग है, ब्रेस्ट कैंसर के इलाज के लिए यूज होती है और इसका जो है प्राइस बहुत ज़्यादा हो रहा है, उससे रिलेटेड ये न्यूज़, उससे रिलेटेड ये पिटीशन थी। उसके बारे में क्या है, It says that the medicine did not fulfill the condition for a compulsory license given to the emergency drug which will uh, make it uh, cheaper. इस पिटीशन में कहा गया है कि जो ये मेडिसिन है, मेडिसिन अगर कोई मेडिसिन ऐसी है जिसको इमरजेंसी ड्रग के रूप में घोषित किया जाता है या इमरजेंसी ड्रग है तो उसका प्राइस कम होना चाहिए, लेकिन कम होने की जगह ये इसका प्राइस बहुत ज़्यादा है, अफोर्ड करना बहुत मुश्किल हो रहा है लोगों के लिए, ठीक है। मुश्किल क्यों हो रहा है, महंगी क्यों हो रही है, ये दवा पेटेंटेड है, ठीक है। जो दवा है रिबोसिक्लिब जो है ब्रेस्ट कैंसर की दवा है, ये पेटेंटेड है और भारतीय जेनेरिक ड्रग मेकर जो थे उनको उनको आ, मतलब ये नहीं बना सकते हैं क्योंकि इन्हें लीगली मना किया गया है, क्योंकि पेटेंटेड दवा है, पेटेंटेड दवा है तो दूसरा कोई भी फर्म हो या मेडिकल कोई भी आ, मतलब ड्रग मेकर हो ये इसे नहीं बना सकता। तो यही इशू आ रहा है कि भारतीय जो ड्रग मेकर हैं वो बना नहीं पा रहे हैं और इसको बना कौन रहा है, इस कंपनी का हम नाम देखते हैं। जो रिबोसिक्लिब है मल्टीनेशनल कंपनी फार्मेसी फार्मास्यूटिकल कौन सी है, नोवार्टिस। नोवार्टिस है जो मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है, फर्म है, वो इसे बना रही है। उसने इसने पेटेंट करा रखा है, इसलिए इसके अलावा कोई भी देश का किसी भी जगह का कोई भी मेडिकल फर्म है उसको नहीं बना सकता है, इसलिए ये दवा बहुत महंगी हो रही है। इससे रिलेटेड एक पेटेंट आया हुआ था केरला हाई कोर्ट में, ठीक है। इंपॉर्टेंट डाटा देख लेते हैं हम लोग, जो कैंसर है ब्रेस्ट कैंसर से रिलेटेड, क्योंकि गवर्नमेंट ने बोला है बहुत इंपॉर्टेंट या बहुत अर्जेंसी का मामला नहीं है, तो हम देखते हैं कि कितने केसेस आ रहे हैं, कितनी मौतें हो रही हैं, तो इससे पता चलेगा हमें कि अर्जेंसी का मामला है या नहीं है, ठीक है। पहला क्या देखते हैं, according to a study by Globocon 2020 इन इंडिया, भारत में ग्लोबोकॉन के अनुसार, स्टडी के अनुसार क्या है, इंडिया में एवरी फोर मिनट्स, हर चार मिनट में a woman is diagnosed with breast cancer. चार मिनट, हर चार मिनट में एक भारतीय महिला का डायग्नोस होता है जो ब्रेस्ट कैंसर के लिए, ठीक है। विथ सम वन एक लाख अठहत्तर हज़ार new cases being diagnosed every year. हर साल लगभग मतलब एक लाख अस्सी हज़ार केसेस हर साल नए ऐसे हैं जो डायग्नोज किए जाते हैं, जिनको रजिस्टर किया जाता है ब्रेस्ट कैंसर के लिए, ठीक है। The incident of breast cancer has overtaken cervical cancer. Breast cancer से ब्रेस्ट कैंसर ऐसा हो गया है कि उसने सर्वाइकल कैंसर को भी ओवरटेक कर लिया, मतलब सर्वाइकल कैंसर को पीछे छोड़ते हुए ब्रेस्ट कैंसर के केसेस अब ज़्यादा हो गए हैं। To become the most common cancer in Indian women. जो इंडियन वुमेन में जो आजकल जो कैंसर कॉमन हो गया है वो ब्रेस्ट कैंसर है। मतलब ऐसी बहुत ही नॉर्मल बीमारी हो गई है। नॉर्मल बीमारी इन द सेंस कि हर चार महिलाओं में दो महिलाएं हैं या दो महिलाओं में एक की डेथ हो जाती है डायग्नोस होने पर, ठीक है। तो ये बहुत कॉमन बीमारी हो गई है और इसे सर्वाइकल कैंसर को भी पीछे छोड़ दिया है। In India ninety thousand women death per annum on one death in every eight minute, मतलब कि नब्बे हज़ार महिलाओं की डेथ होती है ब्रेस्ट कैंसर से इंडिया में हर साल। और क्या है, हर आठ मिनट में एक डेथ हो रही है किसी वुमेन पेशेंट की जो ब्रेस्ट कैंसर से जूझ रही थी। तो ये, ये बहुत ही बहुत नाजुक मामला हो जाता है। फिर भी गवर्नमेंट क्यों बोल रही है कि ये, आ, ये जो है एक अर्जेंसी का मामला नहीं, क्योंकि ठीक है, क्योंकि हेल्थ जो है ना, जो हेल्थ टॉपिक है, जो हमारी लिस्ट है ना, तीन लिस्ट है ना, राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची, तो वे स्टेट लिस्ट का पार्ट है। स्टेट लिस्ट का पार्ट है, इसलिए केंद्र सरकार मना कर रही है कि ये एक तरीके से बहुत अर्जेंसी का मामला नहीं है, ठीक है। इसने यूनाइटेड नेशंस के अनुसार पूरी दुनिया में लगभग सात लाख केसेस हैं, ठीक है, सात लाख केसेस हैं, हमने देख ही लिया। अगर देखें तो इस तरीके से अगर आप एक यूपीएस, यूपीएससी एस्पिरेंट हैं, आपका सिलेक्शन होता है, तो आप क्या तर्क दे सकते हो कि ब्रेस्ट कैंसर कैसे एक अर्जेंसी का मामला हो सकता है, क्यों इंपॉर्टेंट है, हमें इस पर ध्यान क्यों देना चाहिए, क्यों? पहली बात तो ये एक स्टेट लिस्ट का पार्ट है, चलिए ठीक है, स्टेट लिस्ट का पार्ट है, स्टेट को देखना चाहिए, लेकिन साथ ही ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल्स हमारे हैं टोटल सत्रह, उसमें थर्ड गोल हमारा क्या है, गोल है हेल्थ एंड वेल बीइंग, मतलब हेल्थ एंड वेल बीइंग हमारा थर्ड गोल है एस डी जी सेवनटीन गोल्स में से, तो हमें इस पर ध्यान देना चाहिए। ये एक तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए ठीक है, आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। आई होप हम आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा ताकि आपको आने वाले सारे वीडियोस टाइम से मिल पाए। जो हमारे current affairs की वीडियोस पसंद कर रहे हैं, जो भी वीडियोस देख रहे हैं, प्लीज़ आप लाइक भी कर दिया करें ताकि हमको पता चले कि आपको वीडियो पसंद आ रहा है, ठीक है। और अगर आपने हमारा ऑफिशियल एप्लीकेशन नोटबुक आईएएस का डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले ऑनलाइन ऑफलाइन कोर्सेज की जानकारी आपको मिल सके। जो हमारी टेस्ट सीरीज है यूपीएससी यूपीपीसीएस के लिए, चाहे वो प्रीलिम्स की हो या मेंस की हो, चाहे हमारे मेंस जो हमारा डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होता है वो हो, या एमसीक्यू फॉर्म में क्वेश्चन प्रैक्टिस हो, सब आपको साथ ही मिल जाएंगे। तो चलिए ठीक है, आप हमसे जुड़े रहिए आपके और हमारे वीडियोज़ देखते रहिए ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ का आप लाभ उठा सकें। Have a good day, thank you.